जय हिंद दोस्तों। तो कहीं ना कहीं cryptocurrency के ऊपर इंडियन गवर्नमेंट का काफ़ी ज़्यादा दबाव है, क्योंकि यहाँ पर आप देख ही रहे हो कि cryptocurrency को एक तरफ ये लोग सट्टा कहते हैं, अनरेगुलेट मार्केट है, अभी रेगुलेट किया नहीं है तो भी यहाँ पर थर्टी परसेंट टैक्स डाल दिया और वन परसेंट टीडीएस भी डाल दिया। चलो कोई बात नहीं, इतना तो किया। और यहाँ पर देखा जाए तो इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंजों के ऊपर इतना ज़्यादा दबाव है कि फिलहाल यहाँ पर लोग डिपॉजिट भी नहीं कर पा रहे। Coindcx हो, Wazirx में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आते, Bitbns हो, जेबपे हो, यूनोकॉइन हो, जियोटच हो या बाईयू कॉइन हो, और काफ़ी कुछ। तो काफ़ी एक्सचेंज ऐसे कि वहाँ पर डिपॉजिट हो नहीं पा रहा है, काफ़ी एक्सचेंज है वहाँ पर विड्रावल नहीं हो पा रहा है। क्या ये एक्सचेंज की गलती है? बिल्कुल नहीं। एक्सचेंज थोड़ी ना ये चाहेगा कि यहाँ पर डिपॉजिट ना हो, एक्सचेंज तो यही चाहेगा कि यहाँ पर पैसा फटाफट डिपॉजिट हो, फटाफट ट्रेडिंग हो, फटाफट विड्रावल हो, ताकि लोग यहाँ पर ज़्यादा आए और उसको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर ट्रेडिंग फीस मिले। क्योंकि एक चीज़ आपने देखा होगा कि देखो इंटरनेशनल एक्सचेंज कितने सही तरीके से चल रहे, वहाँ पर इंडियन एक्सचेंजों के अंदर थोड़े दिन यूपीआई स्टार्ट होता है फिर बंद ही रहता है। पहले आप सोचो दो साल पहले Wazirx के अंदर थोड़े टाइम के लिए भी यूपीआई बंद नहीं रहता था, यूपीआई चालू था, डिपॉजिट इंस्टेंट था, विड्रावल इंस्टेंट था। अभी क्या प्रॉब्लम है? अभी ना डिपॉजिट हो रहा है ना फटाक से विड्रावल हो रहा है। तो प्रॉब्लम क्यों आ रहा है? क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने देखा, काफ़ी चैट देखा, काफ़ी मैंने रिव्यू लिया है लोगों का। ये मेरा कहना नहीं है, ये कहना है लोगों का। लोग यही कह रहे हैं कि भाई अभी इस एक्सचेंजों के ऊपर जो दबाव है वो गवर्नमेंट का है। तो अब देखते हैं आने वाले टाइम के अंदर क्या होता है, किस तरीके से वर्किंग होता है। क्योंकि आज एक और मैंने न्यूज़ देखा, क्योंकि इंटरनेशनल एक्सचेंज Binance के जो यूजर है अब यहाँ पर क्रिप्टो खरीदने के लिए वो Apple Pay and Google Pay का यूज कर पाएंगे। अब देखो इंटरनेशनल एक्सचेंज यहाँ पर Apple Pay and Google Pay का यूज कर सकते हैं। अब सोचने वाली बात तो ये है कि Binance के अंदर ये सर्विस मिलती है गूगल पे, तो इंडियन एक्सचेंजों में क्यों नहीं? हमें तो यही लगेगा कि यहाँ पर Wazirx की गलती है, Coindcx की गलती है, वो एक्सचेंज की गलती है। बट एक्सचेंज कभी ये नहीं चाहता कि हमारे एक्सचेंज में डिपॉजिट ना हो। जब अच्छा सर्विस प्रोवाइड करेंगे तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा डिपॉजिट करेंगे। बट कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो प्रॉब्लम है, कहीं ना कहीं तो प्रॉब्लम है, वरना ये नहीं होता। पहले कभी ऐसा हुआ ही नहीं है। पहले तो बहुत स्मूथली मज़ा ही मज़ा आते थे, अभी फ़िलहाल बहुत प्रॉब्लम है। जब से वन परसेंट टी डी एस डाला है तब से तो यहाँ पर इंडियन एक्सचेंजों को छोड़ के लोग बाहर ही निकल गए। यहाँ पर आपको खरीदने का मज़ा नहीं आएगा, बेचने का मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पर उतना लिक्विडिटी मिलता नहीं है। तो देखते हैं बजट सेशन आ रहा है क्या होता है। ये Binance का न्यूज़ आया इसलिए मेरे को लगा कि मैं आपको न्यूज़ प्रोवाइड करूँ Binance का। प्लस ये भी बताऊँ कि भाई अभी फ़िलहाल इंडिया के अंदर क्रिप्टो के ऊपर गवर्नमेंट का बहुत मतलब बहुत ज़्यादा दबाव है। ऐसा होता तो इसको शायद बैन कर देना चाहिए, प्रॉब्लम ही उतने हैं क्रिप्टो के, तो बैन कर देना चाहिए। बाकी आपको क्या लगता है, बहुत प्रॉब्लम है तो बैन कर देना चाहिए? कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, सब्सक्राइब कर लेना।